सो, बात करें यूजेस परमिशन की तो that specifies a system permission जो कि यूजर को ग्रांट करनी पड़ती है in order to use the app to operate correctly. अगर app को वो करेक्टली ऑपरेट करवाना चाहता है तो अगर उसमें कोई ऐसी फंक्शनैलिटी है जिसकी परमिशन रिक्वायर है तो यूजर को उस परमिशन को ग्रांट करना ज़रूरी है और सिस्टम परमिशन को स्पेसिफाई करना ज़रूरी है। So permission are granted by users when जब एप्लीकेशन इंस्टॉल होती है या एप्लीकेशन रनिंग कंडीशन में होती है तो उस वक्त यूज़र इन एप्लीकेशन को या इन Permissions को ग्रांट करता है, इन्हें स्पेसिफाई करता है, इन्हें इनेबल करता है अपनी एप्लीकेशन में यूज़ करने के लिए। सो, हमारे पास कुछ लिस्ट ऑफ परमिशन है जो define by the base platform that can be find in android dot manifest dot permission. तो अगर हम ये वाली लाइब्रेरीज इंपोर्ट करें तो इनमें हमारे पास मल्टीपल लिस्ट ऑफ परमिशन है जिन्हें हम अपनी एक्सेस में, अपने एप्लीकेशन में, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। सो, इनका सिंटेक्स कुछ इस तरह है कि ये लाइक यूजेस परमिशन का टैग ओपन होगा और उसी तरह यहाँ यूजेस परमिशन का टैग क्लोज हो रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास दो आर्गूमेंट है यूजेस परमिशन में। नंबर वन तो है android नेम की, बेसिकली उस परमिशन का नाम क्या होगा, यहाँ कोई स्ट्रिंग में नाम होगा। और दूसरी चीज़ है कि android का मैक्सिमम SDK वर्जन क्या होगा। बेसिकली ये डिफाइन करेगा कि आपकी एप्लीकेशन किस SDK वर्जन तक ये परमिशन को सपोर्ट करेगी, लाइक किस SDK वर्जन तक इसकी ज़रूरत है, किस SDK वर्जन में आपने परमिशन इनेबल करवानी है। तो यहाँ कोई इंटीजर नंबर आएगा, लाइक हमारा एपीआई लेवल है, जैसे 14 15 एपीआई लेवल है, तो यहाँ हम एपीआई लेवल जो कि एक इंटीजर वैल्यू है वो डिफाइन करेंगे। और ये चीज़ हमारी कंटेन होती है मैनिफेस्ट में आपके एप्लीकेशन के टैग के अंदर। सो, इसमें एट्रीब्यूट्स हमने देखे, नंबर वन था Android name. So name basically represent कर रहा है the name of the permission. जैसे हमने बात की, it can be a permission defined by application with the permission element. ये बेसिकली एप्लीकेशन डिफाइन करती है आपकी परमिशन को using that permission tag element. So is a permission defined by another application और one of the standard system permission such as Android dot permission dot camera. In permission के टैग्स में आप किसी भी तरह की परमिशन लिख सकते हैं, चाहे वो परमिशन कोई और एप्लीकेशन इनेबल करवाएगा, उसे डिफाइन करवाएगा, या आपकी कोई स्टैंडर्ड सिस्टम परमिशन है, जैसे कि जब हमने कैमरा की एप्लीकेशन को यूज़ करना होता है, आपके डिवाइस के कैमरा को जो आपका बिल्ट इन कैमरा है उन्हें एक्सेस करना होता है, तो उस वक्त हम Android dot permission dot camera use करते हैं। इसी तरह अगर हमने कॉन्टैक्ट्स को रीड या राइट करना होता है तो उस वक्त हमारे पास Android dot permission dot read contacts, इसी तरह राइट कॉन्टैक्ट की परमिशन पहले से मौजूद होती हैं हमारे Android system manifest permission files में, जो कि लाइब्रेरी हमने स्टार्ट में देखी थी, उन्हें इंपोर्ट करने पे हमें स्टैंडर्ड सिस्टम परमिशन इन यूज़ करने के लिए, एक्सेस करने के लिए अवेलेबल होती हैं। So as these examples show, a permission name typically include the package name as a prefix. Basically इसमें जो पैकेज नेम है जैसे Android dot permission, ये बेसिकली इसमें प्रीफिक्स लगाया जाता है किसी भी परमिशन में कि जब भी आपको स्टैंडर्ड सिस्टम परमिशन यूज़ करेंगे उसमें जो है स्टार्ट में नाम है android डॉट परमिशन, ये बेसिकली डिफाइन करेगा वो पैकेज नेम को जो आप android मैनिफेस्ट परमिशन का पैकेज यूज़ कर रहे हैं।
दूसरी चीज़ हमने देखी थी android का maximum SDK version. So basically that represent the highest API level जिसपे हम परमिशन को ग्रांट करेंगे अपनी एप्लीकेशन में। So setting this attribute is useful if the permission your app require is no longer needed beginning at a certain API level. So इसका फ़ायदा क्या होगा कि अगर आपकी app रिक्वायर अब नहीं कर रही वो परमिशन लेवल, तो बेसिकली वो यहाँ से इसको वो एक्सेस कर लेगा कि जहाँ पे आपने उसका मैक्सिमम SDK वर्जन मेंशन किया हुआ है तो ये वहाँ तक उसे एक्सेस कर लेगा। फॉर एग्जांपल बात करते हैं कि android 4.4 जहाँ हमारा एपीआई लेवल जैसे आप देख रहे हैं इंटीजर वैल्यू है 19 स्टार्ट होगी, इसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ती कि आप अलग से जाके अपने मैनिफेस्ट फाइल में राइट एक्सटर्नल स्टोरेज की कमांड जाकर सेट करें या उसकी यूजेस परमिशन जाके सेट करें। नॉर्मली आपसे रन टाइम पे जब आप एप्लीकेशन में वो फंक्शनैलिटी यूज़ कर रहे हैं उस वक्त आपका android 4.4 या एपीआई लेवल 19 से ऑनवर्ड्स आपसे रन टाइम पे पूछ लेता है कि अगर आप ये फंक्शनैलिटी को एक्सेस करना चाहते हैं, इसे यूज़ करना चाह रहे हैं, तो इसके लिए आपको इन परमिशन को इनेबल करवाना पड़ेगा। So when your app want to write it on application specific directories on external storage, so वो खुद ही उसको रिक्वेस्ट कर लेता है, आपको अलग से उसे मेंशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। So however the permission is required for API level 18 and lower. लेकिन अगर बात करेंगे राइट एक्सटर्नल स्टोरेज की एपीआई लेवल 18 या इससे नीचे में, तो उसके लिए आपको मैनिफेस्ट फाइल में जाके एक परमिशन को डिक्लेयर करवाना पड़ेगा, तभी आपकी एप्लीकेशन उस परमिशन को यूज़ करते हुए आपको वो फंक्शनैलिटी की एक्सेस प्रोवाइड करेगी। सो सैम्पल यूजेज अगर देखें कि यूजेस परमिशन है यहाँ पे, जैसे मैंने android में हमने बात की थी दो आर्गूमेंट से, पहला है नेम जिसमें हमने नाम लिखा Android permission dot write external storage. ये बेसिकली रिजर्व नेम है, केस सेंसिटिव नेम है, तो हमें इन नामों का ख्याल रखना पड़ेगा और इन नामों को इसी तरह से ही यूज़ करना पड़ेगा जिस तरह से इनको पहले से डिफाइन किया गया। और हर स्टैंडर्ड सिस्टम परमिशन से पहले हम उसके पैकेज का नाम एज अ प्रीफिक्स यहाँ पे मेंशन भी ज़रूर करेंगे। और अब देख रहे हैं 19 में इसकी ज़रूरत नहीं थी तो मैंने इसका मैक्सिमम SDK वर्जन 18 रख दिए कि 18 या इससे लोअर पे ये वाली परमिशन एक्सेस मैंने यहाँ से इसके मैनिफेस्ट फाइल में दे दिया। अदरवाइज जब बात करेंगे एपीआई लेवल 19 की तो सिस्टम को इसकी इस परमिशन की मज़ीद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर उसको ज़रूरत पड़ेगी भी किसी फंक्शनलिटी की रिक्वायरमेंट पे तो रन टाइम पर यूज़र से इसकी एक्सेस ले लेगा, हमें अलग से जाके मैनिफेस्ट में जाके प्लेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। So this attribute was added in API level 19। ये बेसिकली एपीआई लेवल 19 में इंट्रोड्यूस करवाया गया था, ऐड करवाया गया था। इससे पहले तक आपको मैनिफेस्ट में जाके इसकी परमिशन इनेबल करनी पड़ती थी। दूसरी चीज़ है हमारे पास यूजेस SDK. सो जब हमने एप्लीकेशन की कंपेटेबिलिटी को एक्सप्रेस करना होता है किसी एक वर्जन या मल्टीपल वर्जन के साथ, के लाइक फॉर एग्जांपल हम ये चाह रहे हैं कि हमने जो एक एप्लीकेशन डेवलप की है वो एक सर्टेन एपीआई लेवल से लेकर एक मैक्सिमम एपीआई लेवल तक की तमाम डिवाइसेस को कवर करे, ये ना हो कि वो किसी एक एपीआई तक रिस्ट्रिक्ट होकर रह जाए और अगर कोई नई एपीआई में चेंजेस आती हैं या एपीआई का लेवल एक्सटेंड होता है तो उस वक्त एप्लीकेशन बंद हो जाए। सो, इस काम को हम किस तरह से करते हैं, by means of API level integer. हम एपीआई लेवल इंटीजर वैल्यूज डिफाइन कर देते हैं कि किस पॉइंट से लेकर किस एपीआई लेवल से लेकर किस एपीआई लेवल तक ये एप्लीकेशन सपोर्ट करेगी और बेसिकली ये टारगेट किसको कर रही है। तो बेसिकली स्टार्ट करते हैं इसको कि the API level expressed by application will be compared to the API level of a given Android system. हमारी जो एप्लीकेशन में हमने एपीआई लेवल एक्सप्रेस किया होता है वो कंपेयर होता है android के गिवन सिस्टम के एपीआई लेवल से, जो नॉर्मली हमारी तमाम एप्लीकेशन में डिफरेंट android सिस्टम में डिफरेंट होता है, which may be vary among different Android devices. तो डिफरेंट android डिवाइसेस में जहाँ पे डिफरेंट android के ऑपरेटिंग सिस्टम है वहाँ पर इनका एपीआई लेवल भी डिफरेंट होगा। सो, इसका सिंटेक्स कुछ इस तरह है कि जिस तरह आप देख रहे हैं, या यूजेस SDK के नाम से एक टैग बनाया और उसी टैग के अंदर यहाँ पे उसका ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग एक सिंगल टैग में इनक्लोज है, आप चाहें तो इसे अलग अलग टैग में भी इनक्लोज कर सकते हैं। अब इसमें यहाँ पे तीन चीज़ें डिफाइन है। नंबर वन है Android मिनिमम SDK वर्जन, ये मिन रिप्रेजेंट कर रहा है मिनिमम, इसमें भी कोई इंटीजर वैल्यू जाएगी जैसे हमने अभी बात की थी मैक्सिमम SDK वर्जन की, उसमें भी इंटीजर वैल्यू। इसी तरह इसमें है दूसरा target SDK version, minimum basically कहाँ किस पॉइंट से स्टार्ट कर रहे हैं, टारगेट नॉर्मली टारगेट किस चीज़ को कर रहे हैं कि हमारे जो स्पेसिफिक गोल है वो कौन सी एपीआई लेवल है, वो कौन सा SDK वर्जन है, तो यहाँ उसका टारगेट आ गया। And third one is maximum SDK version के मिनिमम से लेकर किस पॉइंट तक इसने एप्लीकेशन को एक्सप्रेस एप्लीकेशन की कंपेटेबिलिटी को सपोर्ट करना है, तो यहाँ भी एक इंटीजर वैल्यू हुई प्लेस होगी। और ये चीज़ें भी आपकी मैनिफेस्ट फाइल में ही कंटेन होती हैं under the application tag. So इसके एट्रीब्यूट की बात करें तो पहला है हमारे पास मिनिमम SDK वर्जन, जैसे हमने बात की कि एक integer designating the minimum API level required for the application to run. Application का मिनिमम एपीआई लेवल, जैसे नॉर्मली हम एक प्रोजेक्ट बनाते हुए एपीआई लेवल 14 या 15 सेलेक्ट करते हैं तो हमारी कोशिश ये होती है कि हमारी एप्लीकेशन उस 14 लेवल से लेकर up to so on Android के मल्टीपल जो भी मैक्सिमम वर्जन है, मैक्सिमम एपीआई लेवल है, वहाँ तक हमारी एप्लीकेशन सपोर्ट करे। So Android system will prevent the user from installing the application अगर उसकी जो सिस्टम एपीआई लेवल है वो लोअर है आपकी उस वैल्यू से जो आपने एट्रीब्यूट में स्पेसिफाई की है। नेक्स्ट है हमारे पास टारगेट SDK वर्जन के। बेसिकली हमने बात की कि इंटीजर जो डेजिग्नेट कर रहा है कि android का टारगेट SDK वर्जन क्या। So an integer designating the API level that the application target. अगर वो चीज़ सेट नहीं होगी तो जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू आपके मिनिमम इक्वल हो जाएगी आपके गिवन मिनिमम SDK वर्जन के। अगर आप टारगेट पहले से डिफाइन नहीं करते तो जो आपकी मिनिमम की वैल्यू होगी वो उसको वहाँ से स्टार्ट करेगा और उसी एप्लीकेशन को मजीद टारगेट करना शुरू करेगा। एंड थर्ड वन इज हमारे पास है मैक्सिमम android SDK वर्जन या मैक्सिमम SDK वर्जन। सो बेसिकली हमने डिफाइन किया था कि उसने मैक्सिमम किस एपीआई लेवल तक अपने एप्लीकेशन को रन करना है। जैसे बात करें android 1.5, 1.6, 2.0 या 2.1 में, तो उसमें सिस्टम चेक करता है इन वैल्यू को जब वो एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रहा होता है या रीवैलिडेट कर रहा होता है।
After a system update, like application में अपडेट आई है तो उस वक्त वो उनको चेक कर रहा होता है। तो इन किसी इन दोनों में से किसी भी केसेस में हमारी एप्लीकेशन का जो मैक्सिमम SDK वर्जन होता है वो लोअर होना चाहिए API level use by the system itself. जो भी सिस्टम का आपके android डिवाइस का एपीआई लेवल है, हमारा मैक्सिमम SDK वर्जन उससे एक पॉइंट हमेशा छोटा होना चाहिए। So then the system will not allow the application to be installed. अगर वो इस तरह नहीं होगा तो सिस्टम हमारी एप्लीकेशन को इंस्टॉल होना अलाउ नहीं करेगा। So in the case of revalidation after system update, this effectively remove your application from the device. और इन केस अगर आपका सिस्टम अपडेट होता है या आप सिस्टम को रिबूट करते हैं, अपनी android डिवाइस को रिबूट करते हैं, तो अगर ऐसी कोई एप्लीकेशन जिसका मैक्सिमम SDK वर्जन उस एप्लीकेशन या उस आपकी मोबाइल डिवाइस से बड़ा हो जाता है तो वो उसको इफेक्टिवली रिमूव कर देती है उस एप्लीकेशन को आपकी डिवाइस से। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।